तो जब भी आप होम स्टे में आते हैं तो सबसे पहली प्रायोरिटी जो फैमिलीज़ के लिए होती है वो होती है safety. Hello friends, welcome back to our channel You Me and Travel. और जैसा आपने हमारा प्रीवियस ब्लॉग देखा होगा, Delhi to Punjab, Punjab to Manali, Manali to Solang, Solang to Sissu और सिस्सू टू Jispa. और अभी मैं जहाँ खड़ी हूँ ये भी Jispa ही है। होप सो आपको पुराने वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे और इन्फॉर्मेटिव लग रहे होंगे। जब मैं लास्ट टाइम 2022 में आई थी तो मैंने होम स्टे का ब्लॉग डाला था और उसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया था और बहुत क्वेरीज आई थी। तो अभी भी मैं Jispa में हूँ तो मैंने सेम होम स्टे नहीं लिया जो मैंने 2022 में लिया था। इतने सारे homestays हैं यहाँ पर, तो मैंने सोचा कि इस बार कुछ नया एक्सपीरियंस करते हैं। हम लोगों ने लास्ट टाइम कर्मा cottage लिया था, बट इस बार हम लोगों ने न्यू होम स्टे ट्राई किया है और उसका भी एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। तो मैं अब आपको आगे वीडियो में दिखाती हूँ होम स्टे की सर्विस और जो वहाँ के लोगों की स्वीटनेस है, सारा कुछ अभी मैं आपको इस ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो ये रहा rolling stone home stay in Jispa. तो ये एकदम मेन रोड पे ही है। ये आप जब आ रहे हो तो एकदम लेफ्ट साइड पे मेन रोड पे ही पड़ेगा। तो ये रहा इनका dine area, lunch area, breakfast area. आइए पहले देख लेते हैं इनका, जहाँ पर आप डिनर, लंच, ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। अच्छा है, काफ़ी शांति है और तो ये मुझे अच्छा लगा। फैमिली के साथ मुझे स्टे करने में यहाँ कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ अभी तक। कोई यहाँ पर फूडिंग की भी अरेंजमेंट मिल जाएगी, बट अगर आप ऑफ सीजन आते हैं तो प्रोबेबिलिटी थोड़ा कम है कि आपको लाइट खाना मिलेगा, बट आपको वेराइटीज़ खाना चाहिए, चाइनीज़ आइटम चाहिए या फिर कुछ और चटपटा खाना चाहिए, पकौड़ियाँ ये सब, तो उसमें शायद चांसेस कम रहे ऑफ सीज़न में। यहाँ पर सीज़न मतलब होता है कि जब लद्दाख का रास्ता खुल जाए। तो ये एरिया है जब आप इवनिंग में यहाँ बैठ के चाय पी सकते हैं, स्नैक्स आइटम एंजॉय कर सकते हैं और व्यू तो आप देख ही रहे होंगे कितना सुंदर है यहाँ से, जब आप देखते हो पूरा ये Jispa लोकेशन यहाँ से। और इनकी जो कुछ कुछ बेडरूम में बालकनीज़ भी है, जो फ्रंट व्यूज़ है, तो वो भी बालकनी से काफ़ी अच्छा लगता है, जैसा कि आप ज्योति को देख रहे होंगे ऊपर। तो यहाँ पर आप एंजॉय कर सकते हैं बोन फायर। तो स्कूल कैसे जाते हो, बस से? अच्छा, कौन से क्लास में हो? थर्ड। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ का रूम जो हम लोगों ने लिया था और यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा है जो काफ़ी अच्छी सर्विस देता है, बोलते हैं चलो मैं दिखाता हूँ रूम। तो हम इस रूम में स्टे किए हैं, पर हम लोगों ने थोड़ा रूम मेस किया हुआ है, तो हम लोगों ने बोला चलो बगल वाला रूम आपको दिखा देते हैं। तो अंदर आ जाओ। और ये रहा इनका बेडरूम, और जो कि काफ़ी बड़ा है, मतलब तीन लोग आराम से बेड यूज़ कर सकते हैं। अगर फैमिली के साथ आ रहे हैं, परिवार बड़ा है, तो आप नीचे गद्दा भी लगा सकते हैं। और अगर आपको लंबा होम स्टे चाहिए, चार पाँच दिन एक महीना ऐसा स्टे करना है, किचन एक्सेस चाहिए, तो यहाँ पर भी आपको सर्विस दी हुई, प्लेटफॉर्म दिया हुआ है। अगर आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं और आपको लंबा यहाँ रहना है तो। ये रहे अंकल जिनका ये होम स्टे है, और उनके साथ प्यारा सा बच्चा जो भाग रहा है कैमरा देख के। तो होप सो आप लोगों को ये होम स्टे समझ में आया होगा, क्योंकि हमें तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और मम्मी, ज्योति, संदीप और मेरा, हम लोगों का काफ़ी अच्छा रहा नाइट यहाँ पर स्टे। तो चलिए अब मिल लेते हैं अंकल से जिनका ये होम स्टे है। तो अंकल, कैसा रहता है पारिवारिक माहौल यहाँ पर?
बढ़िया, आराम से है जी। हाँ आराम हाँ जी।
आराम से है ना? हाँ।
कोई शोर शराबा नहीं होते।
हाँ।
हफ्ता भी रुक सकते हैं, दस पंद्रह दिन, पंद्रह भी रुक सकते हैं, महीने भी रुक सकते हैं, जितना मर्जी बैठ सके आप।
हाँ। हाँ।
हाँ जी, फिर लेके आए तो खुद लेके, नहीं तो यहाँ से भी मिल जाएगा सामान, सिलेंडर और चूल्हा वगैरह सब।
इस
हाँ जी, बर्तन भी, हाँ जी, हाँ जी, कुकर हो गया, जो जो ज़रूरत है वो मिल जाएंगे।
हाँ, बर्तन भी ना? हाँ। हाँ। ठीक है, तो हमें तो काफ़ी अच्छा लगा यहाँ का सर्विस और ख़ास करके लोगों का व्यवहार जो यहाँ पर थे, वो व्यवहार करके अब मैं जितनी बार भी Jispa आने वाली हूँ, मैं यहीं पर रुकने वाली हूँ। लास्ट टाइम के एक्सपीरियंस से मुझे और अच्छा लगा यहाँ पर फैमिली स्टे। और बेडरूम भी काफ़ी ज़्यादा क्लीन था, वॉशरूम भी कम्प्लीटली क्लीन है, गीज़र है, सारे सर्विस है यहाँ पर। मतलब अगर फैमिली स्टे करके जा रही तो इट मीन्स बात है। तो जब भी आप होम स्टे में आते हैं तो सबसे पहली प्रायोरिटी जो फैमिलीज़ के लिए होती है वो होती है सेफ्टी, और अगर आपके अगल-बगल का क्राउड वो कैसा है। तो जब हम भी आए तो हम हमारे लिए भी ये बहुत मैटर करता था कि सेफ्टी है कि नहीं, और जो हमारे अगल-बगल लोग रह रहे हैं उनका क्राउड कैसा, वो एडजस्ट हो पाएंगे कि नहीं नाइट के लिए। बट लेकिन यहाँ पर बहुत इन चीज़ों का ध्यान रखा गया है इस होम स्टे में कि मतलब मोस्टली फैमिलीज़ वाले लोगों को प्राइवेसी रहे, उन लोगों को डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, और हम लोग वही चीज़ सोचकर ये होम स्टे लिया। ठीक है, थैंक यू अंकल अपना टाइम देने के लिए।
ठीक है, ठीक है जी, थैंक यू जी आप लोगों का भी।
हाँ, थैंक यू।
बहुत।
क्या नाम था आपका?
Again.
उर्गेन का अपना एक चैनल है जहां हमने होम स्टे किया था। ये देखो इसका चैनल है 89E, और इसमें उर्गेन अपने प्यारे प्यारे से वीडियोस डालता है।
Please like, subscribe my channel.
Hello everyone, please
Hello everyone. Like, please like and subscribe my 89 E.
my channel, channel name क्या है? ओके, उर्गेन आया हमारे पास और बोला हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और मैं आपका करूँगा। मैं बोला ठीक है कर देती हूँ। तो करती हूँ मैं ये होम स्टे वाले ब्लॉग को यहाँ पर एंड, जो कि Jispa का था, और मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में। और हमारा नेक्स्ट व्लॉग क्या होगा, कौन सा होगा, वो आपको नेक्स्ट व्लॉग में ही पता चलेगा। मोस्टली जो हमारा नेक्स्ट व्लॉग होने वाला है वो मनाली का नॉर्मल लाइफस्टाइल होने वाला है कि हम कैसे स्टे कर रहे हैं मनाली में और हम कैसे अपना जीवन गुजार रहे हैं मनाली में। तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सबका ध्यान रखिए, एक ही लाइफ है, एक ही बार है। Bye bye, take care.